नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे हर घर में मिलने वाली बहुत ही आम परेशानी स्नोरिंग यानी कि खर्राटों के बारे में। दोस्तों खर्राटे आपने देखा होगा, अपने घर में या आस पड़ोस किसी न किसी को घर में एक प्राणी को तो खर्राटे की परेशानी होती ही है और उससे ना सिर्फ वो आसपास के लोग भी बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होते हैं और उनकी नींद भी डिस्टर्ब होती है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आखिर जो खर्राटे होते हैं उनके पीछे का आखिर क्या कारण है जिसकी वजह से लोगों में खर्राटे आते हैं, कैसे उनको लक्षण मिलेंगे, क्या ये आगे जाके कभी कोई घातक बीमारी कॉज कर सकते हैं और कौन सी ऐसी homeopathic medicine है जिनका प्रयोग करके दोस्तों आप अपने खर्राटे की परेशानी को हमेशा के लिए समाप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसे अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों चलिए अब बात करते हैं स्नोरिंग यानी कि खर्राटों के बारे में। ये क्या होता है इसको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, हर इंसान जो है इसको बहुत अच्छे से जानता है कि खर्राटे हम किसको कहते हैं। बात करते हैं इनके कारणों की, आखिर क्यों होता है। दोस्तों जो हमारा ये पैलेट है, हमारा जो फेस है, इसमें एक ऊपर की तरफ एक सॉफ्ट पैलेट पाया जाता है और उसके रिलैक्सेशन के बाद मतलब जब वो थोड़ा सा लूज पड़ जाता है तो जो हमारा ये एयर पैसेज है जिससे हम सांस लेते हैं वो उसको जाके ऐसे ढकने लग जाता है और वो उसको कंजेस्टिव कर देता है, आपको प्रॉपरली एयर नहीं जा पाती है आपके ट्रैकिया यानी कि आपकी श्वास नली में। जितना ज़्यादा कंजेस्टिव आपका ट्रैकिया होगा उतना लाउड साउंड आपको सुनने को मिलेगा, उतनी तेज़ आपको खर्राटे की आवाज़ सुनने को मिलेगी। अच्छा, ये तो हो गया कि आपको रीज़न क्यों होता है, इसके पीछे के जो कॉज हैं, कारण हैं, वो हम जान लेते हैं। दोस्तों एक कारण बहुत ही ज़्यादा है कि जिस लाइक पॉस्चर में हम सो रहे हैं कहीं उसके वजह से तो नहीं जो हमारा सॉफ्ट पैलेट है वो जाके हमारे ट्रैकिया के पैसेज को ब्लॉक कर रहा है। सेकेंड थिंग, अगर आपको रिसेंटली कोल्ड हुआ है उसके वजह से आपकी नाक बंद है और आपको स्नोरिंग की हिस्ट्री हो रही है, नेज़ल पॉलिप की कंडीशन में, क्योंकि वो एक बड़े-बड़े जो पॉलिप्स बन जाते हैं वो आपके पैसेज को ब्लॉक करने लगते हैं, जिसके वजह से भी ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट दोस्तों, अगर आप ओबेस्ड हैं यानी कि आप मोटापे के शिकार हैं, उस वजह से जो आपका सॉफ्ट पैलेट है वो और ज़्यादा थिक और रिलैक्स हो जाता है, जिसके वजह से ये ट्रैकिया को आपके कंप्रेस करना शुरू कर देता है। नेक्स्ट, कुछ लोगों में देखा गया है दोस्तों कि जो लोग अल्कोहलिक होते हैं यानी कि जो शराब पीते हैं और स्पेशली वो शराब अपने सोने से पहले अगर उन्होंने लिया है, उनमें भी स्नोरिंग हिस्ट्री बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि उतना सीवियरली उनका जो सॉफ्ट पैलेट है वो रिलैक्स हो जाता है और वो लटक के ट्रैकिया के पैसेज को बंद करना शुरू कर देता है। नेक्स्ट दोस्तों, अगर आप किसी चीज़ के लिए एलर्जिक हैं, उसके वजह से बॉडी में रिस्पॉन्स आ रहा है, तो उस वजह से भी आपको स्नोरिंग की हिस्ट्री यानी कि खर्राटे की हिस्ट्री देखने को मिल सकती है। साथ ही अगर आपको कभी ऐसा होता है कि आपके जो टॉन्सिल हैं उन वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, उसके वजह से भी अगर बढ़ने के वजह से भी अगर आपका जो ट्रैकिया है या फिर आपकी जो श्वास नली है ऑब्स्ट्रिक्ट कर रही है, तो भी ये केसेस देखने को मिले हैं कि उन लोगों में स्पेशली बच्चों में स्नोरिंग के केसेस देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। तो ये कुछ ऐसे कारण हैं जिनके वजह से आप ये समझ सकते हैं कि आपको स्नोरिंग ज़्यादा देखने को मिलती है। अब बात कर लेते हैं कि लक्षण कैसे आएंगे। लक्षण आप सभी को पता है कि बहुत लाउड साउंड के साथ सामने वाला साउंड क्रिएट करेगा और जितना तेज़ कर रहा है मीन्स उतना ज़्यादा उसका जो ट्रैकिया है, जो एयर पैसेज है वो ब्लॉक हो रहा है, उतना कंजेस्टिव होता जा रहा है। दूसरा, उसके वजह से लोगों में चोकिंग सेंसेशन मिलता है, मतलब उनको लगता है बिल्कुल चोक कर गया है गला और उनको सांस लेने में दिक्कत लगने लग जाती है, जिसके वजह से उनकी नींद डिस्टर्ब होती है। नींद डिस्टर्ब होने की वजह से उन्हें सुबह सर में दर्द की शिकायत मिलती है। नेक्स्ट डे आप पूरे दिन स्लीपी फील करते हैं, बॉडी बहुत ज़्यादा डल होती है। बहुत लोगों में सुबह सर में दर्द की शिकायत देखने को मिलती है। आपको सांस लेने में डे टाइम में भी बहुत दिक्कत होती है, या आप जब भी लेटते हैं आपको सांस उखड़ने लग जाती है। तो इस तरह के नॉर्मल लक्षण देखने को पेशेंट्स में मिलते हैं। यूजुअली ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं होता है, लेकिन और थोड़ा बहुत ऑन एंड ऑफ आप समझ लें सभी में स्नोरिंग की हिस्ट्री देखने को मिलती है, किसी को अभी मिले किसी को बाद में मिलती है। ये डिपेंड करता है आप कितनी डीप स्लीप में सो रहे हैं। जितने ज़्यादा डीप स्लीप में होते हैं उस उतना ही पैसेज का रिलैक्स होना पॉसिबल होता है और जो एयर पैसेज है वो कंजेस्टिव होने लगता है। लेकिन अगर यही चीज़ आपको बहुत ज़्यादा लंबे समय से चली आ रही है तो सबसे ज़्यादा वो आपके लाइफ पार्टनर जो हैं या जो आपके आस बगल में सो रहे हैं उनके लिए बहुत अनोइंग सिचुएशन होती है। और साथ में ये कभी-कभी कुछ घातक बीमारियों को भी इंडिकेट करता है कि अंदर अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है जिसके वजह से आपको स्नोरिंग हो रही है या चोकिंग सेंसेशन आ रहा है। तो बहुत ही अगर लंबे समय से है तो आप ज़्यादा सतर्क रहें, अदरवाइज़ कभी कभार हो रहा है तो इतनी चिंता की बात नहीं है। अब बात कर लेते हैं homeopathic medicine के बारे में कि कौन सी मेडिसिन है जिसका प्रयोग करके आप अपनी स्नोरिंग की परेशानी को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। दोस्तों आज मैं आपको एक पेटेंट ड्रॉप के बारे में बता रही हूँ जो कि एलेंस का है, स्नोरिड ड्रॉप आता है। बहुत ही शानदार दोस्तों उसका काम है। मेरे क्लिनिक के बहुत सारे पेशेंट जो बहुत क्रॉनिक क्रॉनिक स्नोरिंग से सफ़रर थे, उसके प्रयोग के बाद से उनकी स्नोरिंग परमानेंटली ठीक हो गई है। क्योंकि दोस्तों इसमें लगभग 10 से 12 मेडिसिन्स पड़ी हैं और उसके कॉम्बिनेशन के साथ इसको प्रयोग बनाया गया है। इसमें दोस्तों आप समझ लें आर्सेनिक है, बेलाडोना है, ब्रायनिया है, इग्नेशिया है, हिस्टामिन है, टीएमवी है, ड्रोसेरा है, हाइड्रेस्टिस है और सिक्टस है, बहुत ही ज़्यादा ऐसी इंपॉर्टेंट मेडिसिन्स हैं जो आपके एयर पैसेज को ठीक रखने में मदद करती हैं, जो नेज़ल कंजेशन को ठीक रखने में कि अगर आपको सपोज पॉलिप है तो उसमें बेटर रखेंगे, किसी एलर्जी की वजह से अगर आपको स्नोरिंग है तो वो उसमें भी बेहतर काम करेंगी। साथ ही आपको रिसेंट कभी कफ कोल्ड हुआ था या अंदर टॉन्सिल में सूजन है तो उस वजह से भी काम करेंगी। तो बहुत ही ब्रॉड एरिया को कवर करके इनमें इन बारह दवाओं को ऐड किया गया है और इस पेटेंट ड्रॉप को बनाया गया है। इसका प्रयोग कैसे करना है ये भी बहुत ज़्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं कि इसको लेना कैसे है। दोस्तों उसकी आपको 10 से 15 बूंद लेनी है सोने से एक घंटे पहले। सोने से एक घंटे पहले, जैसे अगर आप 10-11 बजे सोने जाते हैं तो अगर आप 10 बजे सोते हैं तो आप 9 बजे इसकी एक डोज ले लें, या आप 11 बजे सोते हैं तो 10 बजे इसकी 15 बूंद एक चौथाई कप पानी में डाल के आप ले लें। उसके बाद इसकी आपको सेकेंड डोज लेनी है। जैसे आप सोने जा रहे हो, आप ऑन बेड हो गए हैं, उस टाइम पे इसकी सेकेंड डोज ले लें, मतलब after one hour of gap आपको सेकेंड डोज को इसके लेना है। और ऐसा आपको प्रतिदिन करना है, इसका कोई रिपीटेशन आपको दिन में तीन बार या चार बार वाला नहीं करना। रात्रि के समय ही आपके इसको दो डोज कंप्लीट करनी है, विद इन आवर आपको ये दो डोजेस लेनी है। इसका प्रयोग आपको कम से कम तीन से चार महीने नियमित रूप से करना है। देन धीरे धीरे ये आपके नौ जो ब्लॉकेज पैसेज है उसको रिकवर करेगा और आपकी स्नोरिंग की परेशानी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की। आपको ये शायद 160 से 170 रुपए के बीच मिल जाएगा, जो आराम से आपके एक महीने चल जाएगा। दोस्तों ले आप परचेज कहाँ से कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होता है लोगों का। आप किसी भी होम्योपैथिक शॉप में आप इसका जाके आप पूछें, आपको ये इजीली अवेलेबल होगा। अगर नियरेस्ट होम्योपैथिक शॉप पे नहीं मिल रहा है तो आप ऑनलाइन वेबसाइट्स को देखें। ऑनलाइन आजकल बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिन पे इस तरह की ये सारी मेडिसिन्स मिल जाती हैं। आप इनका प्रयोग करें, ये डेफिनेटली आपको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स करेगी। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी जिससे आपकी ऑटोमेटिकली जो स्नोरिंग इशू है वो ठीक हो जाएगा। नंबर एक, अपने सोने का पोस्चर सही रखें। दूसरी चीज़, एक ही पोस्चर में बहुत लंबे समय तक नहीं सोएं। तीसरी, आप अल्कोहल का सेवन कम कर दें और अगर ले रहे हैं तो जस्ट सोने से पहले आप अल्कोहल का प्रयोग बिल्कुल ना करें। फोर्थ, अपने वेट को कम करने की कोशिश करें, जिससे स्लीप एपनिया आता है, जो ओबेसिटी वाले पेशेंट्स में जिनका वज़न ज़्यादा है उसके वजह से उनको ब्लॉकिंग सेंसेशन आने लगता है, उनका जो ट्रैकिया है वो चोक कर जाता है। तो इससे बचने के लिए आप अपने वज़न को ज़रूर कम करें। इन कुछ पॉइंट्स को आप ध्यान में रखेंगे तो डेफिनेटली आपकी स्नोरिंग विदाउट मेडिसिन भी काफ़ी हद तक बेटर रहेगी दोस्तों। तो आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो इसको शेयर ज़रूर करें। बहुत ही कॉमन परेशानी है, आए दिन लोग उससे सफ़र रहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। अगर अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है दोस्तों तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.